HELLO STUDENTS, कैसे हैं आप लोग? आई होप ऑल ओके होंगे। क्या देख रहे हैं? हम बात कर रहे हैं एग्जांपल नंबर 11 की। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या कह रहा है आपको example number 11? Find the value of sine 15 degree. अब देखो आपको क्या निकालना है, साइन 15 डिग्री निकालना है। देखो मेरी बात सुनो, अगर साइन 15 निकालना है तो हम डायरेक्टली तो निकाल नहीं सकते क्योंकि हमने हमारा टेबल जो होती है हमारे पास 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 ऐसी होती है, 15 तो होती नहीं है। तो क्या करेंगे, अब यह फॉर्मूलाज का यूज करेंगे। मुझे बताओ 45 में से अगर मैं 30 माइनस कर दूं तो 15 डिग्री आ जाएगा ना? आ जाएगा। अब यहाँ आपको फॉर्मूला बताता हूं मैं आपको, जो हमने पीछे पढ़े थे उनका यूज कैसे होगा। देखो इधर साइन एक्स माइनस वाई पढ़ा था अपन ने, क्या होता है sine x minus y? Sine x minus y होता है sine x cos y minus, यहाँ माइनस है तो यहाँ भी माइनस, अब इनको पलट दो, कॉस एक्स साइन वाई, ये फॉर्मूला यूज करो आप। हम यहाँ पे लिख देते हैं साइन 45 डिग्री माइनस 30 डिग्री। अब लगाओ, ये आगे वाला एक्स है और ये पीछे वाला वाई है, बस हो गया आपका काम। हम्म, कहाँ गायब हो गया? साइन 45 डिग्री और cos 30 degree minus cos 45 degree और ये साइन 30 डिग्री। एक सेकंड, एक सेकंड, एक्स था ना 45 सही है, वाई 30 सही है। अब देखो, अब अपन फटाफट सॉल्व करेंगे बिना टेबल के। साइन 45 कितना होता है आपके पास? वन बाय रूट टू होता है। कॉस 30 के लिए मैंने बोला था साइन 60 याद करो, साइन 60 वाली एक लाइन याद होनी चाहिए। साइन 60 कितना होता है? रूट थ्री अपॉन टू, ये लो। और बताओ कॉस 45 के लिए वन अपॉन रूट टू, और बताओ साइन 30 के लिए वन बाय टू, और बताओ, हो गया काम। Root three upon two root two. आप करोगे ना और फास्ट होगा, और फास्ट होगा, बार बार प्रैक्टिस करो सवालों की, है ना। और एक्स्ट्रा जो, अ, आप गाइड वगैरह है उनको मतलब फॉलो करो, उनमें आपको बहुत सारे सवाल मिलेंगे इस तरीके से। एलसीएम लेंगे तो ये आ गया है आपके पास आंसर किसका, sine 15 degree equals to root three minus एक upon two minus two into root, ठीक है। तो आप इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो। रूट थ्री का वैल्यू पता है ना आपको, मैं बता देता हूँ आपको। और रूट थ्री का वैल्यू भी लगा सकते हो 1.732, रूट टू का वैल्यू लगा सकते हो 1.414, ठीक है, 141, ठीक है। ये हो गया आपके पास साइन 15 का वैल्यू कंप्लीट। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट एग्जांपल के साथ, तब तक के लिए गुड बाय। प्रैक्टिस करते रहना, ठीक है।